नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हिमांशु और आप देख रहे हैं यूट्यूब का technology channel take care Himanshu. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं व्हाट्सएप के द्वारा आई हुई नई अपडेट के बारे में। ये अपडेट जो है व्हाट्सएप के अंदर के फीचर के बारे में नहीं है, ये एक अपडेट जो है व्हाट्सएप का End to End encryption होने वाला है। समझ रहे हो? Encryption मतलब होता है लॉक, एंड टू एंड, आपके एंड से लेकर के अगले एंड तक वो लॉक लगा रहने वाला है। मतलब क्या? इसका मतलब ये नहीं होता है कि आपके मैसेजेस कोई नहीं पढ़ पाएगा। जी हाँ, अगर आपके मोबाइल में व्हाट्सएप है और अगर वो आपके व्हाट्सएप को मैं ओपन कर सकता हूँ तो मैं वो मैसेज भी पढ़ सकता हूँ, ठीक है। ये अपडेट उसके बारे में नहीं है और ऐसा कोई अपडेट अभी तक आया नहीं है जो आपके ही मोबाइल में ही आपके ही व्हाट्सएप के मैसेज को ना पढ़ने दे। अभी आपका मोबाइल है, मतलब आप ही उसको ओपन कर रहे हो तो आप ही हो, ऐसा समझ में आता है, ऐसा लगता है और वो पढ़ा जा सकता है। तो ठीक है, चलिए छोड़िए। तो बात ये है, ये एंड टू एंड, एंड जो encryption है वो होने वाला है बैकअप के बारे में। जब आप आपका व्हाट्सएप जो है बैकअप लेते हो, ऑटोमेटिक भी बैकअप होता है, ठीक है, या फिर कुछ लोग नेवर बैकअप पे रखते हैं, जैसे कि मैं कभी बैकअप नहीं लेता हूँ, क्या ज़रूरत है ये मैसेजेस का बैकअप लेने का, ठीक है। बट बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको पुराने मैसेजेस की ज़रूरत होती है, कुछ बातचीत हो, ऐसी कुछ सेंसिटिव मैटर हो, कुछ बात हो जिसका वो बैकअप रखना चाहते हैं, तो वो जो है वो, अ, Google Drive वगैरह में ऑटोमेटिक बैकअप होता है, या फिर आप मैनुअली भी बैकअप ले सकते हो। यानी कि आपके व्हाट्सएप पे जो चैट मैसेजेस हैं, फोटोज़, वीडियो, व्हाटएवर या टेक्स्ट मैसेजेस जो मैसेजेस जो है वो आपके Google Drive में बैकअप रहता है। आप जब चाहो तब उसको वापस से पुराना मैसेज देख सकते हो, खोल के पढ़ सकते हो, ठीक है। ऐसे ही ये iCloud के ऊपर भी होता है, जो लोग एप्पल यूज करते हैं। तो ये जो मैसेज जो होता है, जो बैकअप लिया जाता है, ये जो है वहाँ पे स्टोर रहता है। उसको कोई भी अगर आपका ईमेल खोल पाएगा तो उस मैसेज को रिट्राइव कर करके पढ़ा जा सकता है। तो ये जो अपडेट है ये उसके बारे में ही है। ये जो बैकअप लेगा आपके पूरे के पूरे व्हाट्सएप के मैसेजेस का Google Drive के ऊपर या iCloud के ऊपर, वो जो है इनक्रिप्टेड फाइल में होगा। यानी वो जो फाइल होगी जो स्टोर होगा Google Drive में, समझ रहे हो, मैं एकदम सिंपल लैंग्वेज में समझा रहा हूँ आपको। वो जो फाइल होगा Google Drive में या iCloud में, उसमें लॉक लगा होगा, वो इनक्रिप्टेड होगा, यानी कोडेड होगा, ठीक है। उसको कोई भी खोल करके, आपका अगर सपोज ईमेल हैक हो गया, ठीक है, ईमेल हैक हो गया, तो वो मैसेजेस मैं आपका व्हाट्सएप का पूरा निकाल के कॉपी करके या खोल नहीं सकता हूँ, उसको लॉक लगा हुआ, उसको पासवर्ड होगा। तो ये जो है इसको कहते हैं End to End encryption. ये जो है एच एस एम नया मेथड ये लोग ला रहे हैं, हार्डवेयर, अ, सिक्योरिटी मॉड्यूल करके इस तरह से। तो इसके थ्रू होगा, यानी कि आप चाहो तो 64 डिजिट का अपना खुद का PIN डाल सकते हो, या फिर उनका जो सिस्टम है व्हाट्सएप का जो सर्वर है वो PIN जनरेट करेगा, साथ में आपका अपना पासवर्ड होगा, ओके, उनका PIN होगा और आपका पासवर्ड होगा, दोनों ओवरलैप होगा और दो तरह के लॉक लगेंगे और वो उसके बाद ओपन होगा तो वो मैसेज पढ़ा जा सकता है, ठीक है। तो ये आप कहोगे कि इसकी क्या ज़रूरत है, एक्चुअली आपको या मुझे शायद नहीं ज़रूरत है, बट जो लोग सेंसिटिव लोग हैं, बहुत बड़े-बड़े लोग हैं, यानी पॉलिटिशियन हो गए, एक्ट्रेस हो गए, बहुत मतलब जो लोग समझ रहे हो ना कि जो लोग थोड़ा सा सेंसिटिव लोग हैं, जिनका एक भी मैसेज अगर बाहर लीक हो जाए, पब्लिक में आ जाए, तो बहुत बड़ा बवाल हो सकता है या फिर अच्छा नहीं होगा, तो या फिर वो अपने आप को सिक्योर रखना चाहते हैं, तो उन लोगों के लिए है ये। तो वो अगर सपोज किसी का ईमेल हैक भी हो जाता है, वो फाइल उड़ा भी ली जाती है, तो उसको खोल नहीं पाएगा। आप समझते हो अगर आपको किसी बैंक का स्टेटमेंट वगैरह आता होगा, ठीक है, तो वो पीडीएफ ओपन करते हो तो पासवर्ड पूछता है ना, डायरेक्ट आप पीडीएफ ओपन करके नहीं पढ़ सकते हो आपका बैंक का स्टेटमेंट वगैरह, उसके लिए अलग से पासवर्ड होता है। वो पासवर्ड उसी तरह का सेम मेथड ही होने वाला है। आपके फाइल जो स्टोर होंगे Google Drive के ऊपर, iCloud के ऊपर, उसको आपको पासवर्ड के द्वारा खोलना पड़ेगा। ये जो है पासवर्ड जो है वो व्हाट्सएप के सर्वर पे अलग-अलग डेटा सेंटर्स पे वो स्टोर होंगे, अलग-अलग रीजन के हिसाब से, इंडिया का अलग, इंडिया में भी दो तीन जगह पे होंगे, ठीक है, उस तरह से डिवाइड होंगे और वहाँ पे वो स्टोर होंगे। और वहाँ पर आप, आप जो दूसरा पासवर्ड अगर मैनुअल डाल रहे हो तो मैनुअल मैचिंग होगी, अगर वो खुद डिसाइड करके डालते हैं तो आपको एक PIN दिया जाएगा, वो PIN के थ्रू आप PIN सेट कर सकते हो चार डिजिट का वगैरह, और PIN के थ्रू उस इंक्रिप्टेड मैसेज को ओपन कर सकते हो, ठीक है। तो ये इस बारे में है जो नया अपडेट है, ठीक है, अच्छा अपडेट है और काफ़ी लोगों के लिए इम्पोर्टेंट भी है। अगर आपका बैकअप का फाइल उड़ा लिया जाए तो उसको नहीं पढ़ा जा सकता या नहीं खोला जा सकता। ये अभी सबके लिए आ रहा है, ऐसा नहीं है कि आप अगर हाँ बोलोगे तो आपको ही मिलेगा या दूसरे लोग ना बोलेंगे तो नहीं, सबके लिए है। जो लोग भी बैकअप लेंगे व्हाट्सएप के चैट मैसेजेस का, उसके लिए ये बाय डिफॉल्ट आ जाने वाला है, ठीक है। तो देखिए, अगर इसी तरह के साइंस टेक्नोलॉजी की बातें, वीडियोस, अनबॉक्सिंग आपको देखनी पसंद है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो इसी तरह की बातें हम करते हैं इस चैनल के ऊपर दोस्तों। तो और भी अगर कुछ नया अपडेट आता है टेक्नोलॉजी और साइंस में तो आपको जरूर मैं टाइम टू टाइम बताता रहूँगा। तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद।